Hi friend, welcome to Game of Inning. आज की इस वीडियो में भर भर के अपडेट हैं भाई, हो सकता है वीडियो लंबी भी हो जाए, तो वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग अपडेट्स हैं। पसंद आए तो लाइक करे बिना बिल्कुल ही मत जाइएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं गंथर के बारे में, जो कि करंट में वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन है। आपको बता दूं गंथर ने as a world heavyweight champion hundred days complete कर लिए हैं। अब हम सब जानते हैं मेन रोस्टर में गंथर ने as a intercontinental champion record set किए हुए हैं। क्या as a world heavyweight champion भी वो कोई बड़ा कारनामा करेंगे, ये तो आने वाले टाइम में पता चलेगा। वहीं गंथर के साथ साथ United States champion LA Knight ने भी 100 डेज कंप्लीट कर लिए हैं as a US champion. Next बात कर लेते हैं रिसेंट में हुए RAW के एपिसोड के बारे में, जहां काफी कुछ देखने को मिला था। डेमियन प्रीस्ट और गंथर का फेस ऑफ दिखा था, वुमेन्स के बीच वॉर गेम्स की हिंट डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने दे दी है। अब इस एपिसोड की व्यूअरशिप 1.564 मिलियन रही, जो कि हर बार की तरह ही रही है। RAW की व्यूअरशिप 1.5, 1.4, 1.6 मिलियन के आसपास ही रहती है। ओजी ब्लड लाइन और ब्लड लाइन के मेंबर्स भी दिखाई दिए थे, जो कि वॉर गेम्स के लिए फिफ्थ मेंबर को ढूंढते फिर रहे थे। वहीं Seth Rollins और ट्रक नुमा ब्रॉन्सन रीड के बीच भी तगड़ा ब्रॉल हमें इस एपिसोड में देखने को मिला था। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सर्वाइवर सीरीज के बारे में, जिसको लेकर ट्रिपल एच ने ऑफिशियल पोस्टर रिवील कर दिया है। इस पोस्टर में मेंस वॉर गेम्स में दिखने वाली दोनों टीम्स के मेंबर हैं। ओजी ब्लड लाइन और न्यू ब्लड लाइन दोनों टीम के चार चार मेंबर इसमें दिखाई दे रहे हैं। वहीं अब सवाल ये आता है कि RAW में तो ओजी ब्लड लाइन के मेंबर्स यानी कि जे ऊसो, जिम्मी ऊसो, सैमी ज़ेन ने बताया था कि वॉर गेम्स फाइव वर्सेस फाइव होने वाला है और इस पोस्टर में फोर वर्सेस फोर है। अब पोस्टर में फोर वर्सेस फोर इसलिए हो सकता है क्योंकि फिफ्थ मेंबर अभी रिवील नहीं हुए हैं, शायद इसलिए क्योंकि आगे की अपडेट्स में मैं आपको कुछ ऐसा बताऊंगा जिससे क्लियर हो जाएगा कि फिफ्थ मेंबर कौन होने वाले हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कॉडी रूड्स और Roman रेंस से रिलेटेड एक फैक्ट सामने आया है, वो आपको बता देता हूं। जैसा कि Roman रेंस की ट्राइबल चीफ एरा कितनी बेहतरीन रही है वो हम सब पता है सबको। इस दौरान उन्होंने कई सारे रिकॉर्ड बनाए, कई सारे तोड़े हैं। ट्राइबल चीफ एरा 2020 से 2024 तक चली। अब कॉडी रूड्स डब्ल्यू डब्ल्यू ई के ऐसे इकलौते सुपरस्टार हैं जिन्होंने Roman रेंस को ट्राइबल चीफ एरा में सिंगल मैच में पिन करके हराया है और ये कारनामा उन्होंने रेसलमेनिया 40 में करा था। इनके अलावा डब्ल्यू डब्ल्यू ई में ऐसा कोई नहीं हुआ जो कि Roman रेंस को ट्राइबल चीफ एरा में सिंगल मैच में पिन कर पाया हो। हाँ, एक बार और Roman रेंस पिन हुए हैं जे ऊसो से, लेकिन वो टैग टीम मैच था। मैं यहाँ सिंगल मैच की बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डेमियन प्रीस्ट और जजमेंट डे के बारे में। जैसा कि कुछ टाइम पहले डेमियन प्रीस्ट और Rhea Ripley को जजमेंट डे से निकाल दिया था। हालांकि निकाले जाने से पहले डेमियन प्रीस्ट और Rhea Ripley Judgment Day faction के इंपॉर्टेंट सुपरस्टार में से एक थे। साथ मिलकर इन्होंने काफ़ी अच्छा काम करा। अब फॉर्मर जजमेंट डे के मेंबर डेमियन प्रीस्ट ने कुछ कहा है। उन्होंने कहा कि मेरी नज़रों में जजमेंट डे खत्म हो चुका है। अब बेशक वो खुद को जजमेंट डे कह रहे हों, बट उसका अब कोई मतलब नहीं है। ये तो अब ऐसा लगता है जैसे कि बच्चों का एक ग्रुप खेल रहा हो। अब कहीं ना कहीं डेमियन प्रीस्ट की इस बात में दम भी है।
पहले डब्ल्यू डब्ल्यू जजमेंट डे के हर मेंबर को इक्वल पुश दिया करती थी, बट जब से डेमियन प्रीस्ट और Rhea Ripley बाहर हुए हैं तब से ऐसा लगता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई का फोकस केवल और केवल लिव मॉर्गन और जेब कतरे यानी कि डोमिनिक पे ही है। थोड़ा बहुत बैलर पे और जेडी और कार्लितो पे तो ज़्यादा कुछ नहीं बचा है। मॉर्गन और डोमिनिक को ही अच्छी स्टोरी लाइन मिल रही है, बाकी के तो सुपरस्टार बस पीछे चलने के लिए ही रह गए हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं वाइपर रैंडी ऑर्टन के बारे में। जैसा कि रिसेंट के स्मैकडाउन के एपिसोड में केविन ओवेंस ने आके रैंडी ऑर्टन पर बुरी तरह से अटैक करा और पाइल ड्राइवर उनको दिया, जिसके बाद रैंडी ऑर्टन को स्ट्रेचर पर ले जाया गया था। अब केविन ओवेंस के उस अटैक के बाद डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने रैंडी ऑर्टन को लेके ऑफिशियली स्टेटस रिवील करा है। उन्होंने बताया है कि केविन ओवेंस के अटैक के बाद रैंडी ऑर्टन डब्ल्यू डब्ल्यू ई के एक्शन से दूर रहेंगे, वो भी इनडेफिनेटली टाइम के लिए। मतलब कि कोई टाइम लिमिट नहीं है, ये टाइम लंबा भी हो सकता है, ये टाइम शॉर्ट भी हो सकता है। अब देखिए ये स्टोरी लाइन का पार्ट है, रीज़न साफ है, केविन ओवेंस रैंडी ऑर्टन और कॉडी रूड्स दोनों पर अटैक कर चुके थे। केविन ओवेंस रैंडी ऑर्टन का मैच भी होना था क्राउन जूल में, वहाँ इनके बीच क्या हुआ वो हम सबने देखा था। अब मुझे लगता है कि रैंडी ऑर्टन को ऐसे अटैक के बाद बाहर इसलिए करा गया ताकि डब्ल्यू डब्ल्यू ई अब केविन ओवेंस और कॉडी रूड्स की फ्यूड शुरू कर सके और इनके बीच सर्वाइवर सीरीज में मैच दिखा सके। अब जो भी है, जब केविन ओवेंस रैंडी ऑर्टन और कॉडी रूड्स दोनों पे टर्न करे थे तब भी मैंने बोला था कि एक साथ केविन ओवेंस को रैंडी ऑर्टन और कॉडी रूड्स के खिलाफ क्यों दिखाया जा रहा है। अब जब दिखाया है तो एक को तो बाहर करना पड़ेगा कुछ टाइम के लिए, अगर एक से स्टोरी लाइन कंटिन्यू करनी है तो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, Roman रेंस को सोलो सिकोआ ने रिप्लेस कर दिया है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने Roman रेंस को रिमूव कर दिया है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने स्मैकडाउन ब्रांड के लिए न्यू प्रमोशनल पोस्टर लॉन्च करा, जिसे आप देख सकते हैं। इस पोस्टर में आप देख सकते हैं एक साइड न्यू वाला है और एक साइड ओल्ड वाला है। न्यू और ओल्ड में सब कुछ सेम है, बस Roman रेंस को रिमूव करके वहाँ सोलो सिकोआ को जगह दी गई है। ये वाकई बहुत बड़ी बात है। स्मैकडाउन के पोस्टर के सेंटर में सोलो सिकोआ का आ जाना और Roman रेंस का वहाँ से क्लियर कर देना, रिमूव कर देना, जहाँ से डब्ल्यू डब्ल्यू ई क्लियर मैसेज दे रही है कि आने वाले टाइम में शायद सोलो सिकोआ को डब्ल्यू डब्ल्यू ई स्मैकडाउन का फेस मान सकती है। वहीं ऐसा होने के बाद ऐसे रूमर्स भी सर्कुलेट होने लगे हैं कि शायद डब्ल्यू डब्ल्यू ई Roman रेंस को जनवरी 2025 में RAW पर मूव कर सकती है, जब RAW नेटफ्लिक्स पे आना शुरू होगा। वैसे भी नेटफ्लिक्स की डिमांड है कि Roman रेंस उन्हें RAW पर चाहिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सोलो सिकोआ के बारे में, जो कि आजकल खुद को ट्राइबल चीफ कह रहे हैं और अपनी खुद की ब्लड लाइन बना के घूम रहे हैं। सोलो सिकोआ के पापा यानी कि रिकीशी ने उनको और कॉडी रूट्स को लेकर के एक बात कही है। रिकीशी का मानना है कि कॉडी रूट्स को डिथ्रोन करेंगे, यानी कि सोलो सिकोआ ही वो होंगे जो कॉडी रूट्स को हरा के टाइटल जीत सकते हैं। अब ये भी ठीक है, रिकीशी वैसे भी सोलो सिकोआ के फादर हैं और हर बाप यही चाहेगा कि उसका बेटा बड़े कारनामे करे। बट रिकीशी अंकल, आपको ये बता दूं कि सोलो और कॉडी रूट्स के बीच फ्यूड ऑलरेडी दिख चुकी है, जो कि टाइटल फ्यूड ही थी। अब उस टाइम तो कॉडी रूट्स ये कारनामा नहीं कर पाए। अब पता नहीं फ्यूचर में कब सोलो सिकोआ को ये मौका मिलेगा कि वो दोबारा टाइटल मैच में कॉडी रूट्स के खिलाफ दिखें।
मुझे तो ये पॉसिबल नहीं लगता है, क्योंकि जब ओजी ब्लड लाइन और ब्लड लाइन की स्टोरी एंड होगी, जब ब्लड लाइन के मेंबर्स अलग होंगे तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई सोलो सिकोआ को कैसा पुश देगी, ये तो खैर आने वाला टाइम बताएगा। वैसे उनके लिए पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि मैंने अभी बताया स्मैकडाउन के पोस्टर पे सेंटर में उन्हें जगह दे दी गई है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं five versus five women's war games के बारे में। अब आपको बता दूं नेक्स्ट वीक होने वाले RAW के एपिसोड के बारे में, जो कि टेप एपिसोड होगा। नेक्स्ट वीक का RAW का एपिसोड डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने आज हुए RAW के एपिसोड के बाद टेप करा। यहाँ से एक बड़ी चीज़ सामने आई है, रिसेंट में हुए RAW के एपिसोड के मेन इवेंट में जो कुछ वुमेन्स के बीच हुआ उससे क्लियर है कि वुमेन्स के बीच भी वॉर गेम्स होगा इस साल सर्वाइवर सीरीज़ में। अब इसी के चलते नेक्स्ट वीक RAW के एपिसोड में रिटर्न होगा एक बड़ी वुमेन सुपरस्टार का, जिसको कुछ टाइम पहले अटैक के बाद डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने इंजर्ड बता के ये कहा था कि वो लंबे टाइम के लिए आउट ऑफ एक्शन रहेंगी। रिपोर्ट्स दावे कर रही थी शायद वो रॉयल रंबल के आसपास वापस करेंगी या वो रेसलमेनिया 41 के आसपास वापस करेंगी। बट आपको बता दूं नेक्स्ट वीक RAW के एपिसोड में Rhea Ripley का रिटर्न होगा और वो आके Bianca Belair, Jade Cargill, Naomi, Iyo Sky को ज्वाइन करेंगी against Liv Morgan, Raquel Rodriguez, Candice LeRae, Nia Jax और टिफनी स्ट्रैटन। तो इन वुमेन्स के बीच इस साल का वॉर गेम्स हमें देखने को मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं सर्वाइवर सीरीज वॉर गेम्स के बारे में। अब इस साल का war games OG bloodline versus team bloodline के बीच होगा, ये तो कंफर्म मानिए। वहीं दोनों टीम में अभी चार चार सुपरस्टार हैं, बट क्लियर है कि W W E five versus five men's war games कराने के मूड में है, जिसको लेकर के RAW में सोलो सिकोआ और ओजी ब्लड लाइन के members Sami Zayn, Jey Uso, Jimmy Uso Raw पे फिफ्थ मेंबर को फाइंड आउट करते हुए दिखाई दिए। जैसा कि RAW पर दिखाई है कि सैमी ज़ेन Seth Rollins को अप्रोच करते हैं कि टीम Roman रेंस को ज्वाइन कर लो, फिर सोलो सिकोआ भी दिखाई दिए Seth Rollins को कहते हुए कि Roman के अगेंस्ट ज्वाइन कर लो। अब ये बहुत ही स्टूपिड सा दिखा सच में। Seth Rollins रेसलमेनिया 40 तक Roman रेंस रॉक के खिलाफ दिखाई दिए, ब्लड लाइन के खिलाफ दिखाई दिए। क्या क्या हुआ Seth Rollins के साथ, कॉडी रूट्स के साथ, ये सबको याद ही होगा। अब सैमी ज़ेन Roman रेंस के साथ आने को कह रहे हैं। सच बताऊं फोर वर्सेस फोर वॉर गेम्स में जितने भी अभी मेंबर्स हैं वो सब जेन्युइन हैं, उनका कोई ना कोई लॉजिक है ब्लड लाइन में रहने का, वापस आने का। बट Seth Rollins का समझ नहीं आ रहा है। वहीं रूमर्स तो ऐसे भी हैं कि Cody Rhodes as a fifth member team Roman Reigns को ज्वाइन कर सकते हैं। Roman रेंस के रिटर्न के बाद कॉडी रूड्स और Roman रेंस टीम करके साथ लड़ भी चुके हैं। और भी बचकाना और बेवकूफ़ी भरा तब रहा कि जब जिम्मी ब्रॉन ब्रेकर के पास दिखाई दिए। अब आप सोचिए RAW में जे उसो और ब्रॉन ब्रेकर के बीच ऑलरेडी फ्यूड दिख चुकी है कुछ टाइम पहले ही। कुछ टाइम पहले क्या वही एंड हुई तो जे ऊसो टीम Roman में आने लगे। अब देखिए क्या लॉजिक है Seth Rollins और कॉडी रूड्स का वॉर गेम्स में डालने का। Seth Rollins ब्रॉन्सन रीड के साथ फ्यूड में है, कॉडी केविन के साथ, और ये दिखेगा। अब हो सकता है कि टीम Roman रेंस में कॉडी रूड्स आए तो सोलो सिकोआ की साइड केविन ओवेंस चले जाएं, ये भी हो सकता है।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं एक बड़े स्पॉइलर के बारे में। जैसा कि मैंने वुमेन्स वॉर गेम वाली अपडेट में आपको बताया था कि नेक्स्ट वीक जो RAW का एपिसोड होगा वो टेप होगा। आज हुए RAW के एपिसोड के बाद डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने नेक्स्ट वीक के शो को टेप कर लिया है, तो वहां से कुछ इंपॉर्टेंट स्पॉयलर्स निकल कर आए हैं। जैसे कि मैंने बताया Rhea Ripley का रिटर्न हो चुका है। अब आपको बता दूं नेक्स्ट वीक एडम पियर्स ने अनाउंस करा था कि Seth Rollins versus Bronson Reed के बीच वन ऑन वन मैच दिखाई देगा हमें। तो आपको बता दूं नेक्स्ट वीक RAW के एपिसोड में इन दोनों के बीच जब मैच दिखेगा तो bloodline के मेंबर्स यानी कि टीम सोलो सिकोआ के मेंबर जैकब फातू, टामा टोंगा, टांगा लोआ इस मैच में इंटरफेयर करेंगे और वो Seth Rollins को यहाँ पे टारगेट करेंगे। तभी यहाँ जे उसो, जिम्मी उसो, सैमी ज़ेन की एंट्री होगी। इससे कहीं ना कहीं अब ये लगने लगा है कि Seth Rollins team Roman Reigns को ज्वाइन करते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब जब ऐसा होगा तो हो सकता है कि Seth Rollins के जो अपोनेंट हैं या जिनसे फ्यूड चल रही है ब्रॉन्सन रीड, वो कहीं ना कहीं सोलो सिकोआ को जाके ज्वाइन कर सकते हैं, ट्रकनोमा ब्रॉन्सन रीड। अब यार मेरी तरफ से ये बिल्कुल ही बेवकूफ़ी भरी हरकत है डब्ल्यू डब्ल्यू ई की, क्योंकि Seth Rollins सैमी ज़ेन को ही मना कर चुके हैं, सोलो सिकोआ को ही मना कर चुके हैं, सोलो सिकोआ की टीम आके Seth Rollins पर अटैक कर रही है, तो वो ऑब्वियस सी बात है कि वो जाके टीम Roman में शामिल हो जाएंगे इन लोगों के अगेंस्ट। तो यार ये तो ज़बरदस्ती वाली बात हो गई कि कोई नहीं भी शामिल हो रहा है तो उस पर जाके अटैक कर दो और फिर उसको दूसरी टीम में शामिल करा दो। तो ये आने वाले RAW के एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा। तो हो सकता है कि फिफ्थ मेंबर Seth Rollins हों टीम Roman रेंस के लिए। तो फ्रेंड ये थी डब्ल्यू डब्ल्यू ई से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट्स। वीडियो लंबी थी, अगर आपने यहाँ तक देखी है और पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.